हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज हम ये सीखने वाले कि अगर हमारी उम्र 30 से 40 के बीच में बिलोंग करती है तो हम Mutual Fund से आने वाले 15 साल में कैसे हम एक करोड़ रुपए का वेल्थ जनरेट कर सकते हैं, बिना टेंशन के, बिना किसी प्रॉब्लम के, केवल और केवल सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट के बल पे, एसआईपी इन्वेस्टमेंट के बल पे हम एक करोड़ रुपया अपने Mutual Fund से कैसे जनरेट कर सकते हैं, कैसे हम उसको इन्वेस्टमेंट करें और कौन से Mutual Fund में हमको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए ताकि हम अपने इस जर्नी को आने वाले पंद्रह साल में मिनिमम एक करोड़ का अपना portfolio बना सके। तो आइए हम डिस्कशन करते हैं आपके सामने दो ऐसे म्यूचुअल फंड्स का जो मेरी नज़र में, मेरे ड्यू डिलीजेंस के हिसाब से आने वाले 10 साल 15 साल में ये मिनिमम 20 से 25% का रिटर्न आपको देते हुए, सी ए जी आर रिटर्न देते हुए देख, देखने को मिल सकता है। और अगर ऐसा आपको रिटर्न मिलता है तो आप बेशक 15 साल में एक करोड़ रुपए का अपना वेल्थ क्रिएशन कर सकते हैं। अगर आप ऑन एवरेज अपनी सैलरी का 15% 20% भी इन्वेस्टमेंट करते हैं, यानी आप 10,000 से लेकर 15,000 रुपया अगर आप मंथली इन्वेस्ट करते हैं इन दोनों स्टॉक्स में, जैसे आपको 15,000 रुपया इन्वेस्टमेंट करना है, 16,000 रुपया इन्वेस्टमेंट करना है, तो 16,000 रुपया दो पार्ट में करके आठ आठ हज़ार रुपया इन्वेस्टमेंट कर दिए दोनों स्टॉक्स में। या आपको 10,000 रुपया इन्वेस्टमेंट करना है तो 10,000 को दो पार्ट में करके पाँच पाँच हज़ार रुपया इन्वेस्टमेंट कर दिए, तो भी आप 15 सालों में एक करोड़ रुपए की जो वेल्थ है उसको आप जनरेट कर सकते हैं। तो बिना देर करते हुए चलते हैं अब हम लोग देखते हैं वो कौन से स्टॉक्स हैं, कौन से Mutual Fund है जो हमको इतना पैसा बना के दे सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे स्क्रीनर पे आ जाते हैं और यहाँ पे आ, मैंने ग्रो ऐप ओपन किया हुआ है, आप देख सकते हैं। देखिए ग्रो ऐप मेरे हिसाब से सबसे अच्छे तरीके से बहुत कन्विंस फीस के साथ और इसकी जो वर्किंग फंक्शन है वो बहुत सिंपल है, बहुत लेमैन लैंग्वेज में आपकी चीज़ों को सिखाता है। तो मेरे को लगता है ग्रो ऐप के थ्रू आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपके सामने कुछ पैसे रखने वाला हूँ कि अगर मान लेते हैं कि आप अपनी सैलरी का दस, दस बीस परसेंट आप इन्वेस्ट करते हैं और वो पैसा निकल के आता है दस हज़ार रुपये, कि आप अगर दस हज़ार रुपया भी इन्वेस्ट करते हैं आप अपनी सैलरी का, मान लीजिए दस हज़ार पाँच सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हैं पर मंथ, और आपको 20 से 22% का रिटर्न मिलता है। देखिए अगर आप अच्छे Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करते हैं, अगर Mutual Fund आप अच्छा सेलेक्ट करते हैं, तो मेरे को लगता है कि ये फंड आपको 20% से लेके 25% का 10 से 15 साल में रिटर्न जनरेट करके दे सकता है। तो मैंने यहाँ पे रिटर्न आपके सामने रखा है 21.6 और पैसा रखा है दस हज़ार पाँच सौ रुपया, टाइम पीरियड रखा है 15 साल। आप इस कैलकुलेटर को ग्रो ऐप पे देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पे इसको हम देखें तो कितना पैसा निकल के आता है, यहाँ से हम फिर से ग्रो कैलकुलेटर पे जाना पड़ेगा, कैंसिल आउट हो गया है। यहाँ से हम लिखते हैं कैलकुल S I P calculator, S I P calculator search करते हैं तो ग्रो आ गया। अब फिर से वही पैसा हम रखते हैं यहाँ पे कि हम इन्वेस्टमेंट पच्चीस हज़ार को कर देते हैं दस हज़ार रुपये और रिटर्न जो है बी लगभग 20, 25, 22, 21 परसेंट का रिटर्न रखते हैं और टाइम पीरियड बढ़ा के हम यहाँ पे 15 साल का रख देते हैं। तो हमारा पैसा कितना हो जाता है? तो हमने 18 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट किया। अगर हम 15 साल तक इन्वेस्टमेंट करते हैं दस हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से, तो हमने 18 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट किया और हमको रिटर्न एक करोड़ आठ लाख रुपए मिलता है और टोटल जो वैल्यू हो जाती है एक करोड़ छब्बीस लाख रुपए देखने को मिल रहा है। तो एक करोड़ छब्बीस लाख रुपए में हमारा एक करोड़ आठ लाख का हमारा क्या है, प्रॉफिट जनरेट होके आ रहा है। अगर हमको 20 से 21 परसेंट का रिटर्न जनरेट होके 15 सालों तक मिल जाता है। तो हम ये देखेंगे कौन से ऐसे Mutual Fund है जो आपको 15 से 20 से 21 25 परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दे सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ग्रो ऐप पे आ जाते हैं और यहाँ पे हम सबसे पहला जो फंड यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं उसका नाम है S B I technology opportunity fund. इस फंड के बारे में प्रीवियस में भी मैंने वीडियो बनाया था, इस बार भी मैं आपको बता रहा हूँ। मेरे ड्यू डिलीजेंस के हिसाब से मेरे को लगता है कि ये फंड अभी प्रेजेंट टाइम में सबसे बेस्ट वैल्यूएशन पे चल रहा है। पिछले एक डेढ़ साल में इस फंड ने कोई भी रिजल्ट जनरेट करके नहीं दिया है। अगर आप यहाँ पे एक साल का छः महीने का डाटा देखते हैं तो छः महीना में ये निगेटिव रिटर्न जनरेट करके दिया है। अगर आप एक महीने का देखते हैं तो एक महीना में पाँच परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दिया हुआ है। अगर आप एक साल में देखते हैं तो एक साल में नौ परसेंट का केवल रिटर्न है और तीन साल में देखते हैं तो तीन साल में थर्टी टू परसेंट का रिटर्न है। लेकिन अगर हम यहाँ से ये डाटा देखें, ये डाटा है पाँच जनवरी 2022 का, तो पाँच जनवरी 2022 के टाइम पे आप समझिएगा, पाँच जनवरी 2022 से लेके अब तक ये क्या उस रेंज को पा पाया है? बिल्कुल नहीं पाया है। उस रेंज तक भी नहीं पहुंचा। जो रेंज एक सौ सड़सठ की एनएवी चलती थी वो एक सौ सड़सठ की एनएवी अभी भी नहीं है। अभी प्रेजेंट टाइम में इसकी जो एनएवी है वो एक सौ इकसठ की एनएवी दिख रही है। एनएवी का मतलब होता है नेट एसेट वैल्यू, इसको हम लोग बोलते हैं नेट एसेट वैल्यू। इसका मतलब क्या है कि जितने भी इसमें स्टॉक्स हैं उस स्टॉक्स का जो एवरेज निकाला जाता है उस एवरेज को पहले 10 पे रखा जाता है और धीरे-धीरे उसी 10 की वैल्यू बढ़ती जाती है। तो अभी उस 10 की वैल्यू 161 के करीब दिख रही है। अगर आप यहाँ पे ऑल टाइम चार्ट देखेंगे तो एनएवी 10 से स्टार्ट हुई थी, जो बढ़ते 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 अभी प्रेजेंट टाइम में 161 पे चल रही थी, लेकिन एक टाइम पे ये 178, 179, 180 के करीब में चली गई थी। तो आप समझ सकते हैं कि 180 पे जाने के बाद अभी ये सस्ते वैल्यूएशन पे देखने को मिल रहा है। और इसमें जो स्टॉक्स है वो सारे स्टॉक्स क्यों अभी ये ग्रो नहीं कर पाया है, क्यों इसके बाद ऊपर नहीं दिख रहा है? क्योंकि इसने जो स्टॉक्स होल्ड किया होगा वो स्टॉक्स परफॉर्म नहीं कर पा रहे होंगे, सिंपल सी बात है। तो हम देखते हैं इसमें कौन-कौन से स्टॉक्स है। इसमें है इन्फोसिस, अपने देश की टॉप सेकंड लार्जेस्ट टेक्नोलॉजी कंपनी जो जिसमें हिस्सेदारी लगभग 25 परसेंट, यानी आपको दस हज़ार रुपया इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ढाई हज़ार रुपया आप डायरेक्ट इन्वेस्ट कर रहे हैं किस कंपनी में, इन्फोसिस में। टीसीएस, टीसीएस में 14.7, अपने इंडिया की सबसे लार्जेस्ट टेक कंपनी है, टेक्नोलॉजी कंपनी है। Bharti Airtel nine point percent, Tech Mahindra seven point two percent, Wipro four point two percent, H C L technology four point two percent. तो आप जितनी कंपनी देख रहे हैं, Infosys, T C S, Bharti Airtel, Tech Mahindra, Wipro, सब की सब गिरी हुई है। मैं जैसे आपको यहाँ पे दिखाऊं, मैं यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ इन्फोसिस, इन्फोसिस मैं सर्च करता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि इन्फोसिस अपने टॉप से कितना डाउन है। अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं, आ, तीन साल का चार्ट देख सकते हैं, एक साल का चार्ट, तो एक साल में इन्फोसिस चौदह परसेंट डाउन देखने को मिल रहा है। तीन साल का चार्ट देखते हो, तीन साल में कंपनी यहाँ से देखिए, एक बार कंपनी का दाम लगभग उन्नीस सौ का था और अभी ये बारह सौ का चल रहा है। तो उन्नीस सौ का हाई बनाने के बाद इन्फोसिस बारह सौ के प्राइस पे चल रहा है और इन्फोसिस पच्चीस परसेंट की हिस्सेदारी रखता है इस Mutual Fund में। इन्फोसिस की अगर हम हिस्सेदारी देखें तो कितने परसेंट की हिस्सेदारी है, इन्फोसिस 25 परसेंट से ऊपर की हिस्सेदारी रखता है। इसका मतलब है कि जैसे ही इन्फोसिस का प्राइस फिर से इस टॉप को जनरेट करेगा, अपने इस टॉप को हाई को जनरेट करेगा, ऊपर जाएगा, जो कि जाना ही है, टेक्नोलॉजी कंपनी सबसे ज़्यादा ऊपर जाने में चांसेस रखती हैं, तो ये ऊपर जैसे ही जाएगा आपका जो ये Mutual Fund है आपको अच्छा खासा रिटर्न जनरेट करके देगा। और अगर हम ऑल टाइम में देखें, इतना कैलकुलेशन भी ना करें, ऑल टाइम में देखें तो ऑल टाइम में इस Mutual Fund ने 20 परसेंट का C A G R return generate करके दिया है एनुअलाइज्ड, यानी 20 परसेंट पर साल आपका पैसा बढ़ते हुए यहाँ पे देखने को मिला है। तो अगर 20 परसेंट के हिसाब से आपका पैसा ग्रो हो रहा है, यहाँ पे मैं आपको बताऊँ, यहाँ पे मैं कैलकुलेटर ओपन कर लेता हूँ और मान लेता हूँ कि आप जो पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं वो यहाँ पे दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो अगर आप दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर रहे हैं और आपको बीस परसेंट की ही रिटर्न देखने को मिलता है, यहाँ से बीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता है और टाइम पीरियड मैं रखता हूँ पंद्रह साल, पंद्रह साल का मैं टाइम पीरियड रख देता हूं, तो आप कितने पैसे जनरेट करके बना पाती हैं, तो आपका पैसा लगभग पंचानवे लाख रुपए के करीब में पहुंच जाता है। अट्ठारह लाख का आपका इन्वेस्टमेंट और सतहत्तर लाख का आपको रिटर्न मिलता है। और मैं कहता हूं कि एक करोड़ बनाने के लिए अगर आपको पंद्रह साल की जगह सोलह साल का भी टाइम पीरियड लग जाता है तो एक साल हम वेट कर लेंगे। एक साल वेट करने से हमें यहाँ पे क्या देखने को मिलता है कि हमारा जो पैसा है वो उन्नीस लाख बीस हज़ार रुपये हम इन्वेस्ट करते हैं और संतानवे लाख रुपये हमको मिलता है, जिससे हमारा पैसा एक करोड़ सोलह लाख उनतीस हज़ार आठ सौ सात रुपया बनते हुए देखने को मिल जा रहा है। तो केवल और केवल बीस परसेंट के हमारे प्रॉफिट ग्रोथ पे, बीस परसेंट सी ए जी आर के रिटर्न पे, मैं कहता हूँ बीस परसेंट से भी तो ज़्यादा हो सकता है। जिस, जिस हिसाब से हम अभी इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं उस हिसाब से मेरे को लगता है ये मिनिमम आने वाले दस सालों में पच्चीस परसेंट का रिटर्न देगा। और पच्चीस परसेंट का रिटर्न अगर पंद्रह सालों तक अगर हम दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं तो हमारे पास डेढ़ करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट हो जाएगा। और मैं कहता हूँ पंद्रह साल बाद जो पचास लाख रुपए है, फोर्टी नाइन लाख forty nine lakh rupees है, वो इन्फ्लेशन के, इन्फ्लेशन और टैक्सेस सब कट जाता पड़ जाता, तो हमें केवल 1 करोड़ रुपया भी तो यहाँ से प्रॉफिट होता है। और 1 करोड़ रुपया अगर हम 15 साल बाद, आज का 1 करोड़ रुपया होगा, 15 साल बाद, 15 साल के वैल्यूएशन का 1 करोड़ नहीं, 15 साल बाद तो उसके करोड़ की वैल्यू 1.5 करोड़ रुपया, लेकिन हम कहते हैं कि उसकी वैल्यू आज के 1 करोड़ के बराबर है। तो अगर 1 करोड़ रुपया आज के टाइम पे आपके पास हो और आप इसको केवल 12% के रेट से ग्रो करा पाएँ, अगर 12% के रेट से ग्रो करा पाए तो आप 1 लाख रुपया पर मंथ का पैसा इसी पैसे से जनरेट कर सकते हैं बिना कुछ किए। केवल आप इसको अरेंज कर देंगे, पैसे को सेट कर देंगे, रख देंगे और 12% का भी आपको मिनिमम इंटरेस्ट 12% मिलेगा, तो भी आप अपने फाइनेंशियल जर्नी को फाइंड कर लेंगे और 1 लाख रुपया पर मंथ आपको मिलने लगेगा। अब हम यहाँ पे दूसरी कंपनी भी देखना चाहेंगे। तो दूसरा हम जो यहाँ पे टेक्नोलॉजी कंपनी आपके सामने लाने वाले हैं वो कौन सा है, तो यहाँ पे मैं इस ये जो कंपनी किसका है, ये S B I technology opportunity fund है। मैं आपको एस बी I की ही एक कंपनी और दिखाता हूँ, S B I small cap. यहाँ पे मैं सर्च करने वाला S B I small cap. अब S B I small cap का अगर हम डाटा देखें तो कंपनी एक महीने में 4% का रिटर्न दी है, छः महीने में 1% का, एक साल में 17% का रिटर्न देखने को मिल रहा है। और अगर हम यहाँ पे 3 साल में देखें तो 38% का रिटर्न देखने को मिल रहा है, 5 साल में 18% के एनुअल रिटर्न मिल रहा है। और लाइफ टाइम अगर हम 10 साल का देखें, जब 13 से लिस्ट हुआ था, देखिए 2013 में कंपनी 10 के फेस वैल्यू पे, 10 के एनएवी पे लिस्ट हुआ था, जो कि अभी चल रहा है 132। तो 2013 से लेकर 2013 से लेकर 2023 तक का अगर हम डाटा देखें तो इस 10 सालों में, 10 साल का टाइम पीरियड हुआ और कंपनी किस पर कितने percent C A G R return generate करके दे रही है, 25% का सी ए जी आर रिटर्न है। और 25% का सी ए जी आर रिटर्न अगर ये आने वाले 15 सालों तक और भी दे देता है तो यहाँ से अगर हम कैलकुलेटर से कैलकुलेट करें कि अगर हम दस हज़ार रुपया इन्वेस्ट करते हैं और हमको 25% के रेट से 15 साल में मिलता है तो हमको 1.5 करोड़ रुपया इन जनरली बन के मिलेगा। तो मैं आपको यही बताना चाह रहा था कि आप 1 से 1.5 करोड़ रुपया एकदम आसानी से जनरेट कर सकते हैं, बना सकते हैं बिना टेंशन के, अगर आप अच्छी कंपनी में, अच्छे Mutual Fund में भी इन्वेस्ट करते हैं। मैं ये किन के लिए जिनको स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट्स में प्रॉब्लम होती है, स्टॉक्स का प्राइस लगातार नीचे और ऊपर जाता है, तो ऐसे लोग ये स्मॉल कैप जैसे Mutual Fund है वहाँ पे वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और एसबीआई का नाम है तो आप समझ सकते हैं कि देश अपने देश की सबसे बड़ी बैंक है, तो ये कहीं से डूबने भागने वाली स्थिति नहीं है। दूसरी कंडीशंस में कितने शेयर्स हैं, तो इसमें 54 शेयर्स हैं और 54 शेयर्स स्मॉल कैप के छोटी-छोटी कंपनियों के लगे हुए हैं। और यहाँ पे आ, जैसे ब्लू स्टार में 4.2% की हिस्सेदारी है, त्रिवेणी टरबाइन में 3.3% के, कार्बोंडल यूनिवर्सल में 3.2 का, कल्पतरु पावर ट्रांसमिशन में 2.9 का। ऐसे ही बहुत सारी कंपनियां हैं, जैसे वेदांत फैशन है, वेदांत फैशन पे आपको डेडिकेटेड वीडियो आज ही मिल जाएगा, जो 2.7% की हिस्सेदारी ये कंपनी रखती है। तो आप समझ सकते हैं कितनी अच्छी अच्छी कंपनियां हैं इनके पास। फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज़ है, यहाँ पे हम देखें तो हर सेक्टर से इनके पास कंपनी है। सर्विस सेक्टर से 17% है, कैपिटल गुड्स से 16%, कंज्यूमर, अ, डिक्शनरी से 15.4, केमिकल के 11.2% है, फाइनेंशियल से भी कंपनी के पास 6.9% की हिस्सेदारी है। टॉप 20 में 50%, जो टॉप 50 कंपनी 20 कंपनी उसमें 50% की हिस्सेदारी ये, अ, Mutual Fund रखता है। तो कुल मिला जुला के मेरे हिसाब से बिना टेंशन के अगर किसी को अपने पैसे को बनाने हैं तो उसे इन दोनों S B I small cap fund और S B I, technology opportunity fund को प्रीफर करना चाहिए। यहाँ पे आप अपने पैसे को, अगर आपने दस हज़ार रुपये मान लेते हैं, दस हज़ार रुपये को आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो आप इसको दो पार्ट में बांट दीजिए, पाँच पाँच हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपया, पाँच हज़ार रुपया, पाँच पाँच हज़ार रुपया का इन्वेस्टमेंट लगातार करते रहिए, 15 साल तक करिए, बिना टेंशन के करिए। अगर आप 20% से लेकर 25% की भी इसके बीच में अगर आपको इन, अ, अ, पूरा annual interest C A G R return मिलता है, कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रिटर्न मिल जाता है, तो आप 1 करोड़ रुपया एकदम बिल्कुल आसानी से बना पाएंगे, बिना टेंशन के बना पाएंगे। ऐसे ही स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर करना नहीं भूलिए। बेल आइकन अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलिए। इस ग्रुप को आगे बढ़ाने में हेल्प करिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you, thank you so much.